तो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Cafe ऑफिशियल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आप सभी के लिए बहुत अच्छी खबर यहाँ पे आ चुकी है। आरपीएफ वैकेंसी की जो भी कैंडिडेट्स वेट कर रहे थे उनका इंतजार अब खत्म हो चुका है। रेलवे ने यहाँ पर ऑफिशियली आरपीएफ का नोटिस जारी कर दिया है। यहाँ पर उन्होंने ऑफिशियल डेट बता दिया कि किस तारीख से आपका अप्लाई स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शॉर्ट नोटिस यहाँ पर जारी हुआ है, जिसमें कि आपको अप्लाई का डेट, कितने वैकेंसीज है वो क्लियर कर दिया गया है, साथ ही साथ एज वगैरह सारी चीज़ आपको क्लियर कर दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ब्लरी आपको दिखाई दे रहा होगा क्योंकि बहुत ही छोटा नोटिस है, इसको मैं जूम कर रहा हूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा फट जा रहा है, लेकिन टेंशन लेने की बात नहीं है। मैंने सारा ही जो डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है प्रेजेंटेशन के माध्यम से मैंने सारी चीज़ नोट कर लिया है और प्रेजेंटेशन के थ्रू मैं आपको सारी चीज़ बताता हूँ। ठीक है, ये पहले ऑफिशियल नोटिस देख लीजिए ताकि आपको ये भरोसा हो जाए कि ये सही न्यूज़ है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग एक एक करके सारी इन्फॉर्मेशन को जानते हैं कि इसके लिए एज कब से काउंट होगा, क्या रिलैक्सेशन मिला है कि नहीं मिला है, सारा चीज़ मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो है स्टार्ट डेट कब से, एप्लीकेशन कब से इसका स्टार्ट होने वाला है। तो इसका जो एप्लीकेशन है फ्रेंड्स वो आपका स्टार्ट होने वाला है, ध्यान दीजिएगा, आने वाला जो पंद्रह अप्रैल है, ठीक है, पंद्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को जो इसका एप्लीकेशन जो स्टार्ट हो जाएगा। वही इसका लास्ट डेट जो है फ्रेंड्स चौदह मई दो हज़ार चौबीस रहने वाला है। तो यहाँ पर ये डेट नोट कर लेना आपको, इसी के बीच आपका फॉर्म फिल होगा। नेक्स्ट बात करते हैं अब वैकेंसीज़ की। तो वैकेंसी देखिए दो पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई है। पहला आपका एसआई का आया है, दूसरा आपका कांस्टेबल का आया है। सबसे ज़्यादा पोस्ट जो आपका कांस्टेबल का है लगभग बयालीस सौ आठ, वही एक सौ बावन आपका एसआई का वैकेंसी है। कुल मिलाकर के जो आपका छियालीस सौ साठ वैकेंसी पर ये आपका एप्लीकेशन आने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन। तो देखिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो एसआई का पोस्ट है उसके लिए आपका बैचलर की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, यानी ग्रेजुएशन की डिग्री किसी भी स्ट्रीम में आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं कांस्टेबल की बात रही तो कांस्टेबल के लिए मात्र दसवीं पास मांगा गया है। दसवीं पास अगर आप हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं कांस्टेबल के लिए, और काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी भी आप सभी के लिए क्योंकि दसवीं पास मांगा गया है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर Age Limit की। तो Age Limit यहाँ पर देखिए एसआई के लिए बीस से लेके अट्ठाईस साल बोला गया है एंड कांस्टेबल के लिए अट्ठारह से लेके अट्ठाईस साल मांगा गया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका जो एज काउंट होगा, जो कि मैंने हमेशा से आपको बताया है कि रेलवे का एज जो है वो एक सात दो हज़ार चौबीस से काउंट होता है, तो एक सात दो हज़ार चौबीस से ही काउंट होगा, यानी एक सात दो हज़ार चौबीस तक कम से कम अगर आप एसआई के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो बीस साल, कांस्टेबल के लिए अठारह साल कम से कम, और मैक्सिमम अट्ठाईस साल होना चाहिए एसआई के लिए, एंड अट्ठाईस साल यहाँ पर कांस्टेबल के लिए भी होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर रिलैक्सेशन की बात रही कि क्या रिलैक्सेशन मिला है कि नहीं, तो देखिए शॉर्ट नोटिस मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट, ठीक है, मैं आपको शॉर्ट नोटिस दिखाता हूँ। यहाँ पर ये शॉर्ट नोटिस है, ठीक है, एंड यहाँ पर आपको दिखाई देगा फ्रेंड्स कि जो एज रिलैक्सेशन है आपको मिला है कितने साल के लिए, तो तीन सालों के लिए मिला है, ठीक है। यहाँ पर देखिए this includes a relaxation of three years in age beyond the prescribed age limit as on one time measure due to COVID nineteen pandemic. तो यहाँ पर दोस्तों आपको तीन साल का अपर एज में रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा, यहाँ पर ऑफिशियल नोटिस में बताया गया है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम लोग कहाँ तक पहुँच गए थे, हम लोगों ने एज दिक्कत यहाँ पर एज जो अकाउंट कर लिया था।
नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों सैलरी कितना मिलेगा आपको। तो सैलरी की बात करें तो एसआई के लिए आपका पैंतीस हज़ार चार सौ मिनिमम सैलरी है, इन हैंड सैलरी है। बाकी इसके साथ साथ आपको एक्स्ट्रा अलाउंस भी मिलता है, तो आप कम मत समझिएगा सैलरी को। उसके बाद कांस्टेबल की बात रही तो कांस्टेबल के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ मिनिमम सैलरी है, ठीक है, सैलरी भी क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी। तो देखिए एप्लीकेशन फ़ी आपका यूआर और जो ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए पाँच सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। वहीं E B C, B C, S C, S T, ex serviceman और फीमेल के लिए मात्र अढ़ाई सौ रुपये का पेमेंट है। और ये भी जो पेमेंट है फ्रेंड्स, अगर आप सी बी टी में अपीयर होते हो यानी सी बी टी एग्जामिनेशन को देते हैं तो ढाई सौ रुपये ये आपका रिफंड हो जाता है आपके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में। वहीं अगर आप U R E W S apply किए हैं तो चार सौ रुपये आपका रिफंड कर लिया जाता है और मात्र सौ रुपये आपका एप्लीकेशन फ़ी लगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका होता है। बाकी नेक्स्ट बात कर लेते हैं, मेन चीज़ है सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहेगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस देखिए, पहले आपका सी बी टी एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, ठीक है, जिसमें कि आपका हाइट वेट चेक किया जाएगा और रनिंग होगा। उसके बाद आपका दोनों को क्वालिफाई करते हैं, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, हल्का फुल्का मेडिकल एग्जामिनेशन होगा एंड सिलेक्शन होगा। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर कि अगर आपका एग्जामिनेशन होता है तो उसका पैटर्न किस तरीके से रहेगा। तो यहाँ पर देखिए पैटर्न आपका कुछ इस तरीके से रहेगा, तीन सेक्शन से क्वेश्चन आएंगे, एक आपका जीके से, दूसरा मैथमेटिक्स से और तीसरा आपका रीजनिंग से। जीके के आपके पचास क्वेश्चन रहेंगे जिसमें कि आपका करंट अफेयर, साइंस, जीके सारा चीज़ शामिल रहेगा। पचास क्वेश्चन रहेंगे पचास मार्क्स के। वहीं दोस्तों मैथ की अगर बात करें तो आपका अरिथमेटिक रहेगा, एडवांस मैथ नहीं पूछता है, सिर्फ और सिर्फ अरिथमेटिक। पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे पैंतीस मार्क्स के। वहीं दोस्तों रीजनिंग की बात करें तो पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स के। टोटल आपका एक सौ बीस क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स, एक सौ बीस मार्क्स का, जिसके लिए टोटल टाइमिंग आपको नब्बे मिनट मिलेगा। एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन होता है फ्रेंड्स। बाकी बात रही फ्रेंड्स कि इसमें निगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं, तो जी हाँ दोस्तों, बाकी रेलवे के एग्जामिनेशन की तरह इसमें भी आपको वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग होती है, यानी कि लगभग तीन क्वेश्चन को गलत करते हैं तो एक नंबर आपका माइनस में चला जाएगा। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। बाकी दोस्तों जो भी कैंडिडेट सीबीटी को क्वालिफाई करेंगे, नेक्स्ट स्टेज होता है फिजिकल, जिसमें कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट दिखा जाता है, जिसमें कि आपका हाइट और चेस्ट चेक किया जाता है। तो हाइट देखिए दोस्तों, जो यूआर और ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनके लिए मेल के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर एंड फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। बाकी यहाँ पर एस सी एस टी से अगर आप आते हैं तो मेल के लिए एक सौ साठ और फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। और यहाँ पर देखिए कुछ कुछ ऐसे एरियाज़ है जैसे गढ़वाली, गोरखास, मराठास, डोगराज, अगर आप इन सभी से बिलोंग करते हैं तो हाइट आप देख लीजिए मेल के लिए एक सौ तिरसठ और फीमेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर, ये मिनिमम है, इससे कम में आपका नहीं होगा, ठीक है। तो हाइट देख करके ही आप जो है पढ़ाई स्टार्ट कीजिएगा या फॉर्म फिल कीजिएगा। उसके बाद देखिए चेस्ट की बात करें तो चेस्ट सिर्फ मेल का चेक किया जाता है। अब इसमें भी देखिए अनएक्सपेंडेड आपका, अगर आप you R O B C से बिलोंग करते हैं तो अनएक्सपेंडेड अस्सी सेंटीमीटर होना चाहिए और फुला करके आपको पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। एस सी एस टी के लिए छिहत्तर दशमलव दो सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है, बिना फुलाए, और फुला के इक्यासी दशमलव दो। बाकी ये जो एरिया है इसमें अगर आप आते हैं, इन सब क्षेत्र में आते हैं तो आपको जो अस्सी सेंटीमीटर चाहिए बिना फुलाए और पचासी सेंटीमीटर फुला के। तो ये स्टैंडर्ड टेस्ट हो गया। बाकी इसके अलावा एक और एफिशिएंसी टेस्ट होता है जिसमें कि आपका दौड़ वगैरह होता है। तो दौड़ और जंप कैसा होता है देखिए यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों को बताया गया है। सोलह सौ मीटर का रेस सिर्फ और सिर्फ मेल के लिए होता है। मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ थोड़ा।
यहाँ पर देखिएगा जो आपका सौ सोलह सौ मीटर का रेस मेल के लिए होता है, जो कि पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में कंप्लीट करना होता है, एक ही अटैम्प्ट होता है, ठीक है। और फीमेल के लिए ये रेस नहीं होता, सोलह सौ मीटर का रेस फीमेल के लिए नहीं होता, सिर्फ मेल के लिए होता है। फीमेल के लिए जो रेस होता है फ्रेंड्स आठ सौ मीटर का रेस होता है, जो कि मेल के लिए नहीं होता है, ठीक है। मतलब मेल के लिए सोलह सौ मीटर का रेस होगा और फीमेल के लिए आठ सौ मीटर का रेस होगा। तो आठ सौ मीटर का रेस फीमेल को चार मिनट चालीस सेकंड में करना होगा और सोलह सौ मीटर का रेस मेल को पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में करना होगा। इससे कम अगर कीजिएगा तो क्वालिफाई नहीं कीजिएगा। उसके बाद हाई जंप होता है फ्रेंड्स, जो कि मेल के लिए चार फीट और फीमेल के लिए तीन फीट, और लॉन्ग जंप होता है चौदह फीट मेल के लिए और नौ फीट फीमेल के लिए। दो चांसेस में मिलता है फ्रेंड्स आपको, तो ये ध्यान रखना है। तो सारी चीज़ मैंने आपको बता दिया दोस्तों जो भी इससे रिलेटेड था। बाकी बात रही सिलेबस की, तो सिलेबस भी मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। और डायरेक्ट पीडीएफ में आपको हमारे Telegram Channel के ऊपर मिल जाएगा। Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स नीचे आप जाइएगा तो वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। बाकी दोस्तों इसके अलावा और भी कुछ जानकारी अगर आती है वैकेंसी से रिलेटेड तो आपको इस चैनल के ऊपर लगातार अपडेट दिया जाएगा। सो इसीलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।